हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाने वाले हैं muli ke parathe। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर 500 ग्राम मूली लिया है। सबसे पहले इसे हम छील लेंगे और इसके आगे पीछे का जो ये डंठल वाला पार्ट है ना, उसे हटा देंगे। अब इस तरह का एक ग्रेटर लेंगे। तो बहुत ज़्यादा बारीक वाली ग्रेटर नहीं लेंगे हम, नहीं तो मूली जो होती है वो बहुत सारा पानी रिलीज़ करती है। तो ये थोड़े मीडियम साइज की ग्रेटर है, इससे हम सारा मूली ग्रेट कर लेंगे। सर्दियों में जितने भी पराठे हैं ना, उन्हें खाने का मज़ा बहुत ही ज़्यादा आता है। जैसे कि muli ke parathe हैं, आलू के पराठे हैं, मेथी के पराठे हैं, गोभी पराठे हैं और भी बहुत सारे पराठे हैं, तो जिनका मज़ा ना सिर्फ सर्दियों में ही आता है। तो चलिए, मेरी मूली जो है पूरी ग्रेट हो चुकी है। अब इस तरह का एक साफ़ कपड़ा लेंगे, उसके ऊपर जितनी भी मूली हमने कीस करके रखी है उसे डाल देंगे और जितनी आपके पास ताकत है वो सारी लगा दीजिए और निचोड़ लीजिए इसे। तो ये देखिए, बहुत सारा पानी मैंने निकाल लिया है और ताकत कुछ ज़्यादा ही लग गया था लगता है, ये कपड़ा जो है वो फट गया था थोड़ी देर बाद। <laughs> तो इतना सारा पानी यहाँ से निकल चुका है। इसे हम साइड में रख देते हैं। इसे हम आटा गूँथने के लिए यूज़ कर लेंगे, फेंकेंगे नहीं इसे। आप चाहें तो इसमें काला नमक और नींबू डाल करके पी भी सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा इसमें विटामिन्स मिनरल्स होते हैं। तो देखिए, इतनी सारी मूली निकली हमारी। तो अभी इसे रख देते हैं साइड में। सबसे पहले हम आटा लगा लेंगे। तो आप जितना भी पराठा बनाना चाहते हैं उसके हिसाब से आप आटा लगा लीजिए। मैंने यहाँ पर ढाई कटोरी लिया है। अब इसी में हम तीन चम्मच बेसन डाल देंगे। इससे जो पराठे का स्वाद है वो और भी अच्छा आता है। अगर आप यहाँ पर नहीं डालना चाहते हैं तो मूली का जो स्टफिंग बनाएंगे ना, वहाँ पर भी आप इसे यूज़ कर सकते हैं। एक चम्मच यहाँ पर मैंने अजवाइन लिया है। इसे हाथ से इस तरह से मसल करके डालेंगे। इसका फ्लेवर पराठे में बहुत ही अच्छा आता है और इसे पचाने में भी आसानी होती है। स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे हाथ से ही। अब इसमें तीन चम्मच मैंने तेल डाला है मोअन के लिए, तो इससे पराठा सॉफ्ट भी बनेंगी और क्रिस्पी भी रहेंगी। तो अब ये जो मूली वाला पानी हमने रखा था ना साइड में, उसे ही यूज़ कर लेते हैं गूँथने के लिए। और थोड़ा-थोड़ा सा पानी डाल करके इसका बहुत ही सॉफ्ट सा डो लगाना है। तो देखिए, इतना सॉफ्ट लगा है ये, इसमें बिल्कुल भी क्रैक्स नहीं है। थोड़ा सा इसके ऊपर तेल और लगा लेंगे और इसे गीले कपड़े से ढक करके रख देंगे ताकि ये सूखे ना।
अब चलिए अब मूली की स्टफिंग बना लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने कढ़ाई रख दिया है। एक चम्मच खड़ा धनिया लेंगे और एक चम्मच सौंफ लेंगे। इसे हल्का सा ही रोस्ट कर लेंगे इसमें कढ़ाई में। बहुत ज़्यादा जलाना नहीं है इसे, हल्की सी इसकी खुशबू आने लगे और इसका जो मॉइस्चर है वो ख़त्म हो जाए ताकि हम इसे अच्छे से कूट सकें। तो इसे हमें दरदरा सा कूटना है। तो जो अदरक या लहसुन हम कूटते हैं ना जिससे, उसी से ही आप कूट लीजिए। तो ये भून चुकी है। ये देखिए इस तरह से इसका हमें पाउडर बनाना है। हल्की दरदरी सी है ये, बहुत ज़्यादा बारीक नहीं है। तो आप चाहें तो इसे हटा भी सकते हैं, लेकिन इसे डालने इसे डालने से इसका फ्लेवर और भी अच्छा आता है। अब यहाँ पर मैंने दो छोटे चम्मच तेल डाला है। जैसे ही तेल गर्म हो जाए, एक चम्मच हम यहाँ पर जीरा डाल देंगे। आधा चम्मच से कम हींग है। अब जो मूली हमने ग्रेट करके रखी थी उसे भी इसी में डाल देंगे। मिक्स कर लेंगे इसे। आंच को हमें मीडियम रखना है, बहुत ज़्यादा हाई भी नहीं करेंगे और बहुत ज़्यादा स्लो भी नहीं करेंगे। अब इसी में हम कुछ मसाले डाल देंगे। एक चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च का पाउडर है। आप चाहें तो हरी मिर्च भी यूज़ कर सकते हैं। जो मसाला हमने कूट करके रखा था सौंफ और धनिए का, वो भी इसी में डाल देंगे। स्वाद अनुसार नमक और मसालों के साथ ही हमें मूली को लगभग दो तीन मिनट के लिए भूनना है ताकि इनका मॉइस्चर जो है वो ख़त्म हो जाए। इस तरह भूनने से इसमें हल्का सा सौंधापन आता है, इसका कच्चापन जो होता है वो ख़त्म हो जाता है। और थोड़ी सी यहाँ पर पक भी जाती है मूली। लगभग दो मिनट मैंने इसे भून लिया है। अब इसमें एक चम्मच आमचूर पाउडर डालेंगे। एक चम्मच से थोड़ा सा कम गरम मसाला है। मिक्स कर लेंगे और गैस को बंद कर देंगे। तैयार है हमारी स्टफिंग। जैसे ही ये थोड़ी सी ठंडी हो जाए और इसे साइड में रख देंगे ताकि ये ठंडी हो जाए। तो इसे लगभग दस मिनट हो गया है रेस्ट करते हुए और ये अच्छे से ठंडी हो गई है। तो चलिए अब हम parathe बनाते हैं। तो छोटी सी हम लोई उठाएंगे और हल्का सा इसे आटा लगा करके बस छोटी सी पूड़ी के साइज का बेल लेंगे। थोड़ा सा ही बेलना है हमें, बहुत बड़ा नहीं करना है। अब इसमें बीच में स्टफिंग रखेंगे एक चम्मच और इसे इस तरह से किनारों से इसे फोल्ड करते जाएंगे। तो जैसे आप मोमोज़ बनाते हैं और बा, बाकी के parathe बनाते हैं, बस वैसे ही हमें फोल्ड करना है इसे। सारे किनारों को आपस में जोड़ते हुए इसे चिपका देंगे और अगर बहुत ज़्यादा आटा है तो हम उसे हटा देंगे।
फिर से आटा लगा लेंगे और हल्के हाथों से इसे हम बेल लेंगे। बहुत ज़्यादा प्रेस कर देंगे ना अगर आप तो ये फट भी सकती है। तो आराम से बेल लीजिए इसे आप। तो देखिए एक पराठा बन चुका है। अभी मैं दूसरा भी बना करके दिखाती हूँ। तो चाहे तो आप इस तरह से हाथ से भी फैला सकते हैं। गोल गोल घुमाते जाइए ऐसे किनारों से पकड़ करके। बीच में एक गड्ढा बना लीजिए और उसमें एक चम्मच स्टफिंग भरेंगे। बहुत ज़्यादा स्टफिंग भी मत भरिए आप, नहीं तो ये फिर बिखरने लगती है। और वापस से इस तरह से किनारों को पकड़ करके हम एक दूसरे में इसे चिपका लेंगे और बंद कर देंगे। आटा लगाएंगे, हाथ से इस तरह से हल्का हल्का सा आप प्रेस करते जाइए और इसे थोड़ी सी फैला लीजिए। तो इस तरह से प्रेस करने से ना मूली जो है सारी, सारे तरफ अच्छे से फैल जाती है और बेलते समय ये निकलती भी नहीं है। तो मैंने लोई ना बहुत ज़्यादा छोटी सी रख ली है, तो देखिए थोड़ा थोड़ा सा ये बीच में से ये थोड़ा सा दिख रहा है, पर बहुत ज़्यादा निकली नहीं है। इधर हमने तवा रख दिया है गर्म होने के लिए। चलिए अब इसे सेक भी लेते हैं। तो एक तरफ से जैसे ही हल्का सा सेक सेक जाए हम इसे पलट लेंगे और ऊपर वाले साइड में चम्मच से तेल लगा देंगे। अब इसे वापस से पलटेंगे और हल्का सा चम्मच से इसे दबाते जाएंगे तो ये फूल जाती है। देखिए दोनों साइड इसी तरह से हम तेल लगा लेंगे पलट करके और इसे अलटते पलटते हुए अच्छे से सेक ले सेक लेंगे। और ये दूसरी वाली भी मैंने डाल दी है। तो एक साइड से सिक चुकी है ये भी। अब इसमें तेल लगा लेंगे, वापस से पलटेंगे और हल्का सा दबाते हुए इसमें भी तेल लगा देंगे और ये अपने आप ही देखिए फूलने लगती है। ये देखिए, तो इसी तरह से हम सारे parathe बना लेते हैं। तो देखिए सारे parathe जो है बहुत ही अच्छे से फूल रही है। तो तैयार है हमारे muli ke parathe। आपको रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट में बताइए और अगर आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री कृष्णा।